इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं एक्शन Construction Equipment लिमिटेड के बारे में, जिसको हम इन शॉर्ट एस के नाम से जानते हैं। कंपनी ने अपनी क्वार्टर फोर की अर्निंग्स अनाउंस कर दी है और एक dividend की अनाउंसमेंट हमें देखने को मिल रही है, जो कि एक रुपये पर इक्विटी शेयर का है और अपनी फेस वैल्यू के अकॉर्डिंग करीबन फिफ्टी परसेंट का dividend होता ही है। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि कंपनी के क्वार्टर फोर के नतीजे इस बार कैसे रहे। तो डिटेल्स आपके सामने है और पीडीएफ काफ़ी बड़ा हमें देखने को मिल रहा है। अगर आपको नंबर्स क्लियर नहीं है तो आप वीडियो क्वालिटी बढ़ा सकते हैं या आप कमेंट करके बता सकते हैं, मैं इस पीडीएफ का लिंक आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप इन डिटेल में खुद से भी इसको पढ़ सकते हैं। तो राइट साइड में कंसोलिडेटेड नंबर्स हैं, इस साइड आपको स्टैंड लोन डेटा देखने को मिले। तो हम लोग बात करेंगे कंसोलिडेटेड की और सारे फिगर इन लैक्स में हम लोग इन करोड़ में डिस्कस करने वाले। क्वार्टर फोर की अर्निंग्स आपको इधर देखने को मिलेंगी, देन क्वार्टर थ्री का डेटा, देन मार्च 2022 की अर्निंग्स है। तो चलिए बात करते हैं कंपनी की टोटल इनकम की, जो अगर आप देखेंगे तो ईयरली बेसिस पे 514 करोड़ की इनकम थी, वो इस बार 616 करोड़ पे आ गई और क्वार्टरली 564 करोड़ से बढ़ के 616 करोड़ पे आ गई। तो इनकम में हमें quarter on quarter plus year on year basis दोनों ही जगह ग्रोथ इस बार देखने को बिल्कुल मिल रही है। बात करें कंपनी की टोटल एक्सपेंसेस की, जो होते खर्चे, इस बार के जो एक्सपेंसेस रहे वो हमें 548 करोड़ के देखने को मिल रहे हैं। क्वार्टर थ्री में 501 करोड़ के थे और मार्च 2022 में 470 करोड़ के थे। तो जिस तरीके से कंपनी की इनकम बढ़ी है, सेम कंपनी के खर्चे भी हमें क्वार्टर प्लस ईयरली बेसिस पे बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं कि प्रॉफिट फॉर द पीरियड जो कि आफ्टर टैक्स कंपनी को कितना हुआ। तो ईयरली प्रॉफिट्स की बात करें वो 35 करोड़ से बढ़ के 47 करोड़ पे आ गए और क्वार्टरली 46 करोड़ से बढ़ के 47 करोड़ पे आ गए। तो क्यू ऑन क्यू बेसिस पे थोड़ी बहुत ग्रोथ है, बट ईयरली बेसिस पे एक अच्छी उछाल हमें देखने को इस बार बिल्कुल मिल रही है कंपनी के ओवरऑल प्रॉफिट्स में। सेम रिफ्लेक्शन आपको अर्निंग पर शेयर में देखने को मिलेगा। प्रॉफिट्स बढ़े तो ईपीएस भी ईयरली 2.97 से 4 पे आ गया और क्वार्टरली थोड़ी बहुत ग्रोथ है तो 3.90 से ईपीएस बढ़ के 4 पे आ गया। तो जिस तरीके से दोस्तों प्रॉफिट बढ़े, सेम कंपनी के अर्निंग पर शेयर में हमें क्वार्टर प्लस ईयरली बेसिस पे ग्रोथ देखने को मिल रही है। और जो रिजल्ट की अनाउंसमेंट है वो मार्केट बंद होने के बाद हुई है, तो देखते हैं मार्केट का क्या रिएक्शन रहता है इस पर। तो आपके पास एस के कितने शेयर्स है कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।